सम्विदान को खतम करना है और उसका रास्ता आरक्षन को खतम करते हुए उन्होंने चुना है बियार में भी देखा आरेसस ने बोला है बट मोधी सरकार ने 2018 से इसको लागू करने में लगा है कैमपसस में UGC Notification, UGC Gazette Notification 2016 को लागू करके बच्चों के बीच में स्टूडेंस के बीच में आरक्षन को खतम किया अब इनका निशाना है टीचर्स के बीच में तेरा पॉइंट रोसर सिस्टम का विरोजी नहीं करना है बलकि इस सरकार को मजग चुकाना है कि आप इस सम्विधान को और हमारा जो हक है जिसके लिए हमने कुन बहाया है जिसके लिए हमने सद्यों लड़ा है अगर आप वो हमसे चीनेंगे आपको बताएंगे आप उसका रिजल्ट नतीजा क्या होगा मोदी सरकार को लग रहा है कि गोदी मीडियों उसके तरफ है तो कुछ भी करतेगा तो चल जाएगा यह नहीं चलने जा रहा है उसका नतीजा अभी से हम बताने जा रहे हैं और अडिलेंस लाइए मंदिर बनाने के लिए आप बोल रहे हैं अध्यादियस लाएंगे चपपनिश का सीनक कितना है देखुँगा अब अध्यादियस लाओ 200 पॉइंट रोस्टर कर लागू करने के लिए और इसी बात को कहते हुए इन तमाम लोगों को शुक्रियादा करना चाहता हूँ जो इस आंदोलन में जुड़े हुए जे नियसु की तरफ से चातरों की तरफ से और यंग इंडिया की तरफ से हम लोगों का पुरा समर्तन रहेगा और हम लोग इजलराई में आगे रहेंगे इनके लिए आप जिन्दाबान जे भी